स्टार प्लस के पॉपुलर सीरियल anupama में हमें धमाकेदार ट्रैक देखने को मिल रहा है। हेलो दोस्तों, मैं हूं कोमल और आप अपना चैनल देख रहे हैं bollywood spy. वेल, जैसा कि हम एपिसोड में देखते हैं, वनराज anupama से कहता है कि तुम्हारे पास अनुज आए, तुम्हारे करीब आए, उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन बच्चों से दूर रहे, नहीं तो इस बार मेरा हाथ उठ जाएगा। तभी anupama किंजल से कहती है कि इन्हें एक चाय दे देना, नहीं तो ऐसे ही कुड़कुड़ कुड़ करते रहेंगे। आगे हम देखते हैं कि anupama देविका से कहती है कि मुझे अनुज कान्हा जी के आशीर्वाद के रूप में मिला है। तभी हम देखते हैं कि अनुज भी ये सारी बातें सुनकर काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। आगे हम देखते हैं कि anupama से अनुज पूछता है कि रेस्टोरेंट के लिए औरतें कैसे मिलेंगी और कैसे पता चलेगा कि वो एक अच्छा खाना बनाती हैं। तभी anupama कहती है कि एक कुकिंग कंपटीशन रखते हैं, इससे पता चल जाएगा कि कौन अच्छा खाना बनाता है। तभी अनुज भी कहता है कि इस कुकिंग कंपटीशन की जज तुम होगी और यहाँ पर anupama भी कहती है कि आप भी होंगे। वेल, यहाँ पर आने वाले दिनों में कुकिंग कंपटीशन होगा और यहाँ पर anupama और यहाँ पर जज करते हुए नजर आएंगे। वहीं हम देखते हैं कि वनराज काव्या को कॉल करता है, लेकिन काव्या फ़ोन नहीं उठाती है और वनराज फिर सोचता है कि काव्या कहीं मेरे से नाराज़ होकर अनुज कपड़िया के काम मांगने के लिए तो नहीं चली गई। आगे हम देखते हैं कि काव्या अनुज के ऑफिस आती है और अपने जॉब ऑफर की बात करती है। तभी अनुज कहता है कि आप मेरे कैबिन में बैठें, जिसके बाद अनुज anupama से बात करता है और कहता है ये डिसीज़न तुम्हारे ऊपर है क्योंकि तुम्हें रहना है 24 घंटे और इसीलिए सब तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है और तुम इस प्रोजेक्ट की मेन हो तो सारे डिसीजंस तुम्हारे ऊपर है। आगे हम देखते हैं कि अनुज काव्या से बात करता है और कहता है मिसेस शाह आप जॉब के लिए डिजर्विंग है, लेकिन एक बात है जो मिसेस शाह आपके घर में एक डेली सोप चलता है जो यहाँ नहीं चलेगा और इसीलिए मिस्टर शाह को यहाँ ड्रामा करने के लिए आने के लिए जो जिम्मेदारी आपकी होगी कि कैसे उन्हें रोकना होगा। और हाँ, और हाँ, ये जॉब मैंने नहीं anupama ने दी है आपको। वेल, यहाँ पर काव्या सुनकर थोड़ा शॉक्ड हो जाती है, लेकिन काव्या इस जॉब को एक्सेप्ट कर लेती है। वहीं हम आगे देखते हैं कि वनराज अपने कैफ़े में कस्टमर से गुस्सा करता है क्योंकि वो anupama की डिश को मांगता है। वहीं मामा जी आते हैं और कहते हैं कि ये कैफ़े खुला anupama की वजह से और चला भी anupama की ही वजह से, लेकिन बंद होगा तेरी वजह से। वहीं हम देखते हैं कि शेफ़ है जो वो भी कहता है कि ये डिश जब से हटा है तब से कस्टमर्स बहुत कम हो गए हैं, हमें anupama जी की ज़रूरत है। फिर वनराज गुस्से में होता है और उस शेफ़ को भी भगा देता है। अब ऐसे में देखना यह है कि यहाँ पर वनराज अपने गुस्सों की वजह से यहाँ पर अपनी बर्बादी खुद करता हुआ नजर आ रहा है। क्या anupama वनराज को बर्बाद होने से बचा पाएगी? जानने के लिए देखना ना भूलें anupama टेलीविज़न की लेटेस्ट अपडेट्स और चटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।